दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग Nissim Ezekiel की एक बहुत फेमस पोएम पढ़ेंगे जिसका नाम है Night of the Scorpion. इस पोएम को लाइन बाय लाइन मैं एक वीडियो में समझा चुका हूं, उस वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। लेकिन इस वीडियो में हम लोग इसका मेन आइडिया समझने की कोशिश करेंगे, मतलब इन डेप्थ मैं आपको बताऊंगा कि कितने पर्सपेक्टिव से इस पोएम को लिखा गया है, क्या-क्या आइडिया है और क्या-क्या थीम्स है इसकी। चलिए शुरू करते हैं, मिलता हूं इस वीडियो के एंड में।
Nissim Ezekiel की एक बहुत ही फेमस पोएम है Night of the Scorpion. इस छोटी सी पोएम में पोएट ने हमें तीन पर्सपेक्टिव्स दिखाने की कोशिश की है, तीन नज़रिए। पहले मैं आपको इस पोएम का ओवरव्यू देने की कोशिश करता हूं कि इस पोएम में होता क्या है। एक औरत है, रात के वक्त बारिश हो रही थी, उसको किसी बिच्छू ने काट लिया। काटा ऐसा कि जहर फैलने लगा उस लेडी की बॉडी में। वो बिच्छू चावल की बोरी के नीचे जाकर छुप गया और रात के वक्त बारिश में वो बिच्छू बाहर भागने की कोशिश करने लगा। गांव में जब ये खबर फैली तो चारों तरफ से लोग भागे भागे आए और उस औरत के पास में बैठ गए, उस बिच्छू को ढूंढने लगे, कहने लगे कि इस बिच्छू को मारना पड़ेगा, नहीं तो तुम्हारी बॉडी में जहर फैलता जाएगा। अब वो इस लॉजिक को साबित नहीं कर पा रहे हैं कि ऐसा क्यों, जब उसने बिच्छू ने जहर छोड़ दिया उस बॉडी में, उस लेडी की बॉडी में, उसके बाद में क्या कनेक्शन है उस बॉडी का और उस बिच्छू का। लेकिन फिर भी वो सौ बार भगवान का नाम लेने लगे, उस औरत को बोलने लगे कि ये तो तुम्हारे पिछले जन्म के पाप है जिनकी वजह से तुम्हें ये सज़ा मिल रही है, ये दर्द अगले जन्म के पापों को कम कर देगा और पिछले जन्म के पापों को बैलेंस कर देगा। ऐसा कहकर वो अंधविश्वासों वाली बातें करने लगे। औरत का पति जो था एक रैशनल आदमी था, उसे इन अंधविश्वासों पर कम भरोसा था। उसने केरोसिन डाला और जहां पर बिच्छू ने काटा था वहां पर आग लगा दी, जड़ी बूटियां सब लगाई और 20 घंटे बाद जाकर औरत को राहत मिली। उसने उठते ही सबसे पहले ये कहा उस औरत ने कि शुक्र है भगवान का, बिच्छू ने मुझे काटा, मेरे बच्चों को बख्श दिया। इस छोटी सी पोएम में पोएट ने तीन पर्सपेक्टिव दिखाने की कोशिश की है, तीन नज़रिए। पहला नज़रिया है गांव वालों का। गांव के माहौल में ये पोएम लिखी गई है जहां एक औरत को बिच्छू ने काट लिया, लोग वहां पर इकट्ठे हो गए। पोएम हमें बताती है कि हम कितनी भी तरक्की कर लें मॉडर्न साइंस में या फिर किसी भी टाइप के इलाज में, जहर को निकालना कैसे है या इंसान में चीर फाड़ कैसे करनी है, लेकिन आज भी हमारा अंधविश्वास चीज़ों पर उतना ही मजबूत बना हुआ है जितना पहले कभी था। गांव का इलाका है जहां पर लोगों को इन चीज़ों में कुछ ज़्यादा ही विश्वास होता है। इस पोएम में राइटर ने हमें साफ-साफ वही चीज़ दिखाने की कोशिश की है कि उस औरत की तकलीफ़ को कम करने की बजाय लोग बिच्छू को ढूंढ रहे हैं, सौ बार भगवान का नाम ले रहे हैं कि बिच्छू को मार दिया जाए तो शायद औरत बच जाएगी।
उनको ज़रा सा भी अंदाज़ा नहीं हो रहा कि बिच्छू ने अपना जहर छोड़ दिया, उसका उस बॉडी से क्या कनेक्शन है। मतलब अब कोई कनेक्शन नहीं है कि बिच्छू को मार दिया जाए या बिच्छू ज़िंदा रहे, जहर तो औरत की बॉडी में है। हालाँकि करने को ये सब खेती बाड़ी ही करते हैं, एमबीबीएस इनमें से किसी ने भी नहीं कर रखी, लेकिन इन्हें लगता है कि इनके पास हर एक चीज़ का इलाज है। मतलब इनके बड़ों ने इनको जो बताया है, बिना जाने बिना सोचे, ये बस ब्लाइंडली चीज़ों को फॉलो किए जा रहे हैं कि हमारे बड़ों ने हर चीज़ का इलाज बताया है। उन्होंने दर्द से करा रही औरत को ये भी कहा कि तुम्हारे पिछले जन्म के पाप हैं जो धुल रहे हैं, मामला बैलेंस हो जाएगा और अगले जन्म के पाप कम हो जाएँगे। एक हद तक अगर हम ये भी मान लें कि जिस औरत को बिच्छू ने काटा है, यानी पोएट की माँ, वो भी उन गाँव वालों में से है, तो कहीं ना कहीं वो दर्द में भी गाँव वालों की बातों पर भरोसा कर रही होगी कि हाँ वाकई ये मेरे पिछले जन्म के पाप हैं जो बिच्छू ने मुझे काटा। दोस्तों अगर हम पोएट का नज़रिया देखें तो पोएट ने एक अच्छी चीज़ भी यहाँ पर दिखाई है कि गांव के लोगों में कितनी एकता होती है। ये अच्छी बात है कि इनमें कितने भी मतभेद हों, प्रॉब्लम के टाइम पर आधी रात के वक्त भी एक जगह जमा हो जाएंगे, जबकि सिटी के लोगों में ऐसा कुछ नहीं होता। लेकिन इनके अंधविश्वास पर पोएट को ऐतराज़ है। आपके भी आसपास बहुत से ऐसे लोग देखे होंगे आपने जो आपको टोनो टोटकों पर यकीन दिलवाने में लगे रहते हैं कि हाथ में दर्द हो रहा है, काला धागा बांध ले, पैर मत हिला, कैंची मत चला, लड़ाई होती है। ये तो पहला पर्सपेक्टिव है गांव वालों का जो पोएट ने हमें दिखाने की कोशिश की है। दूसरा पर्सपेक्टिव है पोएट के रैशनल फादर का, जो इन अंधविश्वासों में नहीं मानता, लेकिन इन सब चीज़ों के बावजूद, आसपास इतने लोग होने के बावजूद, वो जड़ी बूटी वगैरह केरोसिन डालकर पैर पर आग लगा देना, स्किन जल रही थी इसकी माँ की, देख रहा था ये, ये सारी कोशिशें करता है वो आदमी ताकि दर्द खत्म हो, और 20 घंटे बाद जाकर राहत मिली भी। अब इनके टोने टोटकों से मिली या फिर उस आदमी के एक्सपेरिमेंट से मिली, किसी से भी राहत मिली, उस औरत को राहत मिल गई। ये यहाँ पर क्लियर नहीं किया पोएट ने कि कैसे वो औरत बच गई और उसका दर्द कम हुआ। तीसरा पर्सपेक्टिव है यहाँ पर एक माँ का। दर्द से रिकवर होने के बाद उस माँ के मुंह से सिर्फ एक ही चीज निकली कि अच्छा हुआ बिच्छू ने मुझे काटा, मेरे बच्चे बच गए। तो ये अनकंडीशनल लव बताता है एक माँ का बच्चों के लिए। ये तीसरा पर्सपेक्टिव है दोस्तों। उम्मीद करता हूँ तीनों पर्सपेक्टिव आपको जानने को मिले होंगे। चलिए आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर ली है तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको इसका मेन आइडिया समझ में आया होगा दोस्तों। आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।